मैडम मैडम आई लाव यू मैडम यू आर ब्यूटिफुल कॉलेज का वीडियो देख आप हो जाएंगे गुस्से से लाल लाव यू मैम जी आई मेरी जान ओए लाव यू मैम जी आई मेरी जान ओए हमें देख लो कॉलेज में छात्रों ने क्लास टीचर को ही छेडा भद्दे भद्दे कमेंट्स किये मैडम शर्म से लाल हो गई मैडम क्लास में पढ़ा रही थी और छात्र छेड़ चार का वीडियो बना रहे थे परेशान टीचर किताबों से मुछ छिपा रही थी तबी छात्र बोला जान क्या स्माइल है तुम्हारी किसी महिला का खूबसूरत होना किसी टेंशन से कम नहीं है एक खूबसूरत मैडम के साथ जो हुआ वो सिर्फ एक कहानी नहीं बलकि कल्यूग और बुल्डोजर वाली सरकार का दम भरने वाले योगी राज में अन्याई की वो सच्चाई है जिसे सुनकर कोई भी कहे उठेगा कि योगी के राज में राम राज नहीं बलकि रावन राज है अगर अभी भी आपने अपने बच्चों के हाथ से मुबाइल नहीं लिया तो बहुत कुछ होने वाला है आपका बच्चा स्कूल से सीधे जेल कैसे पहुँचेगा उसका सबसे बड़ा सबूत हम आपको दिखाने जा रहे हैं यूपी के इंटर कॉलेज के छात्रों ने वो कर दिया जिसकी उमीद किसी को नहीं थी मैडम आई लव यू तक बात रहती तो बात बन थी भी यहाँ तो कुछ ऐसा हो गया कि अगर आप देख लेंगे तो आप भी इन छात्रों को कभी माफ नहीं करेंगे हम आपको सिलसिले बार तरीके से समझाते हैं आखर हुआ क्या महिला टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा रही होती है उसी दोरान कुछ बच्चे महिला टीचर की खुबसूरती में डूप जाते हैं यह भूल जाते हैं कि यह उनकी मैडम है हम आपको दो वीडियो दिखलाते हैं जिसको देख कर आप तै कीजिए कि क्या सही है क्या गलत ये तस्वीर मेरट के किठार में डाक्टर राम लोहिया समारक इंटर कॉलेज है यहां कि ये मैडम अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए जाती है जहां कई बच्चे बैठे हैं अब तक यह अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि अगले कुछ सेकंड में क्या होने वाला है चात्रों के पास मोबाइल होता है जिसका वीडियो भी वो खुद बनाते हैं कुछ चात्रों का एक ग्रुप मैडम की तरफ इशारा करता है और मैडम अपना मुझ छुपा लेती है वीडियो में यह तीन लड़के दिखते हैं मुझ हलकी हलकी आ रही है पर जवानी के आगोश में वो भूल गए कि आखिर वे क्या करने वाले हैं एक लड़का धीरे से आई लव यू बोलता है फ्रंट कैमरे से खुद को दिखाता है उसके बाद बैक कैमरा मैडम पर हो जाता है और पीछे से लड़का बोलता है इसके बाद वीडियो बनाने वाला दिखाता है साथ सेकंड के इस वीडियो में मैडम इंटर कॉलेज में ही क्लास रूम से निकल कर आगे की तरफ निकलती है केसी दौरान कुछ छात्र एक दम पेशे वार अपराधियों और मावालियों की तरह हरकत में आते हैं मैडम का रास्ता रोक उसे जबरन रोकने की कोशिश करते हैं और जो बोलते हैं वो सुनिये जी आई लाव यू मैम जी आई लाव यू मैम देख तो मैम देख लो और मैडम अपना चहरा छिपा कर वहां से भागने लगती है यह दो वीडियों साबित करते हैं कि हमारे बच्चों का भविश्य की सोर जा रहा है मुबाइल ने वह सब करवा दिया जो अफीम और गांजा करवाती है मैडम हैरान परिशान होकर पहले मैनेजमेंट के पास शिकायत लेकर गई मैनेजमेंट ने अंसुना कर डाला फिर वह पुलिस के पास पहुँची वहाँ जो कुछ हुआ उसने कहानी में एक और ट्विस्ट ला दिया मेरत के SSP ने आदेश दिया कि लड़कों की वैसे ही जाँच की जाए जैसे अपराधियों की होती है महिला की शिकायत पर वाइरल वीडियो के आधार पर IT एक्ट में नामजब चार चातरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है पर सवाल ये उठता है कि ये सब बच्चे सीख कहां से रहे हैं सोशल मीडिया के दौर में मर्यादा को तार तार करने का तरीका कहां से आता है मुबाइल पर ऐसे वीडियो लाखों की संख्या में मिल जाते हैं इंटरनेट की दुनिया में मर्यादा नाम का कोई शब नहीं होता एक जमाना था जब भारत में महिला शिक्षक को देख कर डर जाते थे लोग आज जमाना बदल गया है बच्चों की हरकत देख महिला शिक्षक डर जाती है अब आप बताईए कि आप अगर मेरट के SSP होते तो क्या करते बच्चों की हरकत पर क्या कहेंगे मैडम का खूफसूरत होना गुना है या बच्चों में संस्कारों की कमी है अगर आप ऐसे समाजिक मुद्दों पर नहीं बोलते हैं तो आज ही अपना मुबाइल बेच दीजिए क्योंकि सबसे बड़ा गुनागार वो होता है जो अन्याय पे चुप और खामूश होता है नेशनल डेस्क निउस लाइव बिहार जी आई लाव यू मैम जी आई लावी मेरी जान हुई हो मैम, मैम देख तो, मैम अदेख लो